अब अभी अभी हमने देखा कि हम Rational Numbers को कैसे स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करते हैं। अब हम देखेंगे कि दो Rational Numbers दिए हुए हैं तो उसमें से ग्रेटर कौन सा है और स्मॉलर कौन सा है, तो कैसे देखेंगे, चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कह रहा है which of the two rational number is greater in the given pair. इन दोनों Rational Number में से कौन सा ग्रेटर है ये बताना है, राइट। तो कैसे करेंगे ये बताना है, तो प्लीज़ उसके लिए वीडियो मेरी लास्ट तक देखिए और कोई भी प्रॉब्लम आए आपको क्वेश्चन फाइंड आउट करने के लिए तो आप सिंपली मेरी site W W W dot e learn maths dot in पर जाएं, अपनी क्लास क्लिक करें, अपनी बुक क्लिक करें और नीचे ड्रॉप डाउन से किसी भी चैप्टर की एक्सरसाइज का Playlist आप देख सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन में कह रहा है which of the two rational number is greater in the given pair. इन दोनों Rational Number में से कौन सा बड़ा है ये बताना है। तो चलिए फर्स्ट पार्ट लिख लेते हैं अपना। फर्स्ट पार्ट में कह रहा है थ्री अपॉन एट बड़ा है और ज़ीरो बड़ा है। तो देखिए एक बात ध्यान रखिएगा, ज़ीरो से सारे छोटे नंबर्स होते हैं नेगेटिव नंबर्स, और ज़ीरो से बड़े सारे पॉजिटिव नंबर्स होते हैं। और क्योंकि three upon eight positive number है तो इसका मतलब थ्री अपॉन एट बड़ा है ज़ीरो से, तो हम लिख सकते हैं थ्री अपॉन एट बिगर है किससे, ज़ीरो से, राइट। अब इसी तरीके से सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट में कह रहा है माइनस टू अपॉन नाइन बड़ा है और ज़ीरो बड़ा है। तो मैंने अभी अभी आपको बताया कि माइनस के नंबर्स ज़ीरो से क्या होते हैं, छोटे होते हैं, ज़ीरो बड़ा होता है। तो हमने सिंपली लिख दिया zero is bigger than minus two upon nine. अब इसी तरीके से हम थर्ड नंबर देखते हैं। थर्ड वैल्यू कह रहा है माइनस थ्री अपॉन फोर और वन अपॉन फोर, कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा है। अब देखिए ये minus three upon four minus की वैल्यू है और वन अपॉन फोर प्लस की है, तो ऑब्वियसली हमें पता है प्लस की वैल्यू बड़ी होती है माइनस की वैल्यू से। ये हम नंबर लाइन में सीखेंगे, जो कि हम नेक्स्ट चैप्टर में सीखेंगे। आप चाहें तो आप इसकी इंट्रो वीडियो देख सकते हैं कि नंबर लाइन कैसे बनती है। फोर्थ पार्ट में कह रहा है माइनस फाइव अपॉन सेवन और माइनस का फोर अपॉन सेवन। अब कैसे करेंगे, देखिए अगर मैं नंबर लाइन बनाती हूँ, ये देखिए ये ज़ीरो है, ये माइनस वन है, ये माइनस टू है क्योंकि ये नेगेटिव साइड है और ये पॉजिटिव साइड है, राइट। अब देखिए, अब मैंने आपको इंट्रो में बताया था जो ये नीचे वाला नंबर होता है उतने पार्ट्स होते हैं दो नंबर के बीच में और ऊपर वाला मार्क करते हैं, राइट। अब क्योंकि माइनस की वैल्यू है तो नेगेटिव साइड देखेंगे, one two three four five six और सेवेंथ पार्ट ये वाला है, राइट। तो अब हमें minus five upon seven mark करना है, तो one two three four five, तो ये वाला पार्ट हमारा क्या हो गया, माइनस फाइव अपॉन सेवन हो गया। अब हमें minus four upon seven mark करना है, तो देखिए ये वाला फाइव से पहले वाली वैल्यू कौन सी हो गई, माइनस फोर अपॉन सेवन। तो मैंने आपको बताया था जितना ज़ीरो के पास होता चला जाता है नंबर उतना बड़ा हो जाता है। तो ज़ीरो के पास इन दोनों में से कौन सा नंबर है, ये वाला देखिए ज़ीरो के पास है और ये थोड़ा दूर है ज़ीरो से, तो इसका मतलब पहले कौन सा आ रहा है, माइनस फोर अपॉन सेवन आ रहा है। तो इसका मतलब अब हमने पता लगा लिया माइनस फाइव अपॉन सेवन या माइनस फोर अपॉन सेवन में से हमारा बड़ा वैल्यू कौन सा है, minus four upon seven is the answer. Let's do next part now. अब फिफ्थ पार्ट में देखिए वो कह रहा है टू अपॉन थ्री बड़ा है और थ्री अपॉन फोर बड़ा है। अभी तक बहुत इजी इजी थे, या तो डिनोमिनेटर सेम थे या हमें ज़ीरो से कंपेयर करना था या नेगेटिव और पॉजिटिव वैल्यू को कंपेयर करना था। लेकिन अगर आप यहाँ देखेंगे इन दोनों के डिनोमिनेटर्स डिफरेंट है, तो जब डिनोमिनेटर्स डिफरेंट होते हैं और दोनों पॉजिटिव वैल्यूज़ हैं तो तब हमें कंपेयर करना पड़े कि कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा है। तो कैसे करते हैं वो देखते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको ध्यान से समझिएगा। तो देखिए अब टू अपॉन थ्री है और यहाँ पे थ्री अपॉन फोर है, तो दोनों के ये जो डिनोमिनेटर्स हैं सेम कर लीजिए। कैसे सेम करेंगे, देखिए इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, तो इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ और इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, तो यहाँ पे फोर की ऊपर नीचे मल्टीप्लाई हो गई और यहाँ पे थ्री की मल्टीप्लाई ऊपर नीचे हो गई, राइट। मल्टीप्लाई करके कितना आ गया, फोर टू ज़ा एट एंड थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। इसी तरीके से थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। अब दोनों पॉजिटिव वैल्यू थी, दोनों के डिनोमिनेटर सेम हो गए, तो हमें पता चल गया जिसका न्यूमरेटर बड़ा होता है वही वैल्यू हमारी बिगर होती है। तो हमारा न्यूमरेटर ये वाला बड़ा है, तो हमें पता चल गया कि ये वाली वैल्यू हमारी बड़ी है, तो हम लिख देंगे two upon three and three upon four में से हमारा बिगर वैल्यू है three upon four is the answer. Let's do last part now. Last part में कह रहा है माइनस वन अपॉन टू बड़ा होता है या माइनस वन बड़ा होता है। तो देखिए फिर से नंबर लाइन बना लेते हैं। तो देखिए ये हमारी नंबर लाइन है, ये ज़ीरो है, ये नेगेटिव वैल्यूज़ हैं, ये पॉजिटिव वैल्यूज़ हैं। ये आ गया वन माइनस का और ये आ गया माइनस का टू। इसी तरीके से ये वन एंड ये टू। अब क्योंकि यहाँ पे दो टू दे रखा है तो इसका मतलब बीच में दो ही पार्ट होंगे, राइट। तो ये दो ही पार्ट हुए। अब हमें मार्क करना है माइनस का वन अपॉन टू, तो माइनस का वन अपॉन टू ये वाला हुआ, तो हमारी माइनस का वन अपॉन टू ये वाली वैल्यू है, और माइनस का वन हमारा ये वाला वैल्यू ही, राइट। तो अब माइनस के केस में जो जितना दूर होता चला जाता है वो छोटा होता चला जाता है, प्लस के केस में उल्टा होता है। तो दूर कौन सा है, माइनस वन, तो इसका मतलब माइनस वन हमारा छोटा है माइनस वन अपॉन टू से, तो हम यहाँ लिख देंगे माइनस वन अपॉन टू में और माइनस के वन में हमारा माइनस वन छोटा है। आंसर।